You came, why did you come?
ji जी, सवाल पूछने के लिए, क्योंकि आप उपराष्ट्रपति रहे, मैं सवाल पूछने आया हूं आपसे।
क्यों? आप, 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 आप किताब को रिव्यू, आप किताब को नहीं, नहीं, आप पूछिए, आप किताब को रिव्यू कीजिए।
सवाल ना पूछूं, सवाल ना पूछूं मैं आपसे सर, आप जैसा कहेंगे मैं आगे बढ़ जाऊंगा। नहीं सर, मैं पुस्तक का प्रचार नहीं करने आया, मैं सवाल पूछने आया हूं।
तो मैं कब कह रहा हूं आपसे, मैंने आप, मैंने आपको कब बुलाया यहां पे?
आपकी, आपकी, आपकी इस किताब में ये सारे,
कोई निमंत्रण भेजा? किस?
आप उखड़ क्यों रहे हैं सर सवालों से?
नहीं, आप सवाल से नहीं उखड़ रहा हूं, आपकी मेंटेलिटी से उखड़ रहा हूं।
चलिए ठीक है सर, मेरी मेंटेलिटी गलत सही, मगर मैं सवाल पूछ लेता हूं अगर आप इजाजत दें। आपने अगर कहा मुसलमानों में बेचैनी और असुरक्षा की भावना है,
तो उसमें क्या अजीब बात कही है?
एक वजह तो बताइए आपको ऐसा क्यों लगता है? आपका क्या धर्म देखा इस देश के, आप 10 साल उपराष्ट्रपति रहे, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर रहे, आप जो है राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष रहे, यूएन में परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव रहे, आप तमाम देशों में भारत के राजदूत रहे, सब कुछ आप रहे, आखिरी दिन आपने कह दिया कि मुसलमान असुरक्षित।
इसलिए कि हैं,
अच्छा हैं
हैं, समझे?
आप भी,
मैंने तो नहीं कहा कि मैं हूं।
क्योंकि आप भी मुसलमान, मतलब आप भी हैं सर।
हाँ, ठीक है, मेरा धर्म मुसलमान है, ठीक है।
कोई वजह सर आप बताना चाहे, क्योंकि मैं जानना चाहता हूं ऐसा क्यों है?
मैं आपको, मैं आपको बहुत कुछ बता सकता हूं, उसका एक अलग डिस्कशन होगा।
सीएए की वजह से आपको लगता है?
किसके बाद?
सीएए, ट्रिपल तलाक, राम मंदिर।
देखिए, ये सब चीजें जो हैं, they stand on their own merits.
अच्छा,
I don't have to comment on it because people more knowledgeable than me have commented on it.
आप मुझे एक वजह नहीं दे सकते हैं
मैं कोई वजह नहीं दे सकता हूं।
क्योंकि है नहीं सर।
मैं एक वजह आपको सबसे बड़ी वजह जो दे रहा हूं वो ये है कि you have a mindset.
आपने लिंचिंग का जिक्र किया सर, तो लिंचिंग की लिंचिंग का धर्म थोड़ी ना होता है सर,
हाँ, किया लिंचिंग इस मुल्क में, मुल्क, हाँ, जो लिंचिंग करता है, लॉ एंड ऑर्डर इशू है, तो आप क्या करते हैं उसके साथ?
वो तो लॉ एंड ऑर्डर इश्यू नहीं है।
कोई चोरी करता है तो आप उसके साथ क्या करते हैं? The law proceeds. कितने केसेस में लॉ हैज प्रोसीडेड? आप निकालिए आंकड़े।
अच्छा, इस वजह से इनसिक्योरिटी है, लिंचिंग की वजह से।
You, you naturally, because for cases which have happened which should be law and order cases, nothing is being done. I am not going into that.
तो सर नहीं नहीं, एक मिनट एक मिनट, तो सर Hindus में इनसिक्योरिटी क्यों?
That's not the dis- no.
लिंचिंग तो हिंदूज की भी हुई है।
मुझे, मुझे नहीं मालूम क्या होती है कि नहीं होती।
नहीं सर, फिर वो फिर एक तरफा हुआ ना। फिर बंगाल में लिंचिंग, त्रिलोचन महतो, दुलाल कुमार, धर्मराज हजरा, मैं आपको 10 नाम गिना दूं।
कैसे एक तरफा हुआ? वो भी खराब, वो, वो you are very well versed, समझे आप?
केरल में lynching. तो सर लिंचिंग का धर्म तो वो तो लॉ एंड ऑर्डर है
हाँ, तो लॉ एंड ऑर्डर पे एक्शन होता है कि नहीं होता है? यू जज the government by law and order.
जी। तो धर्म देखकर थोड़ी ना सर, लिंचिंग का थोड़ी ना धर्म होता है,
तो क्या, क्या देख के होता है?
क्योंकि लिंचिंग तो हिंदुओं की भी होती है सर, तो हिंदू भी इनसिक्योर है मतलब, ठीक है।
वो तो वो भी गलत है। मैं, मैं, मैं हो सकता है insecure.
अच्छा,
There is a lot of insecurity in the general public on certain situation, irrespective of religion.
irrespective of religion,
When, when did I say that?
तो मुसलमानों में असुरक्षा की भावना है ऐसा नहीं है।
मैं जिस चीज पे जिस कॉन्टेक्स्ट में जिक्र कर रहा था मैंने कह दिया था उसमें।
हिंदुओं में भी आज सुरक्षा की भावना है लिंचिंग की वजह से,
हो, हो, हो सकता है ईसाइयों में
जिसका धर्म से कोई लेना देना नहीं है।
नहीं है।
बस सर यही तो मैं और मैं आपसे, आपने कहा मुसलमान, अब आपने कहा भारतीयों में है, किस कॉन्टेक्स्ट में सर?
तो फिर आप उस कॉन्टेक्स्ट में यस, जिस कॉन्टेक्स्ट में मैं बोल रहा था। अब आप पूरी स्पीच दें।
लिंचिंग।
Thank you.
चलिए, thank you so much sir, thank you so much, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सर।